और आयू से मेरे बड़े आदनिय बंदूओ आज बड़ा मुझे एक सुकून मिल रहा है आप से बात करते हुए खुशी भी हो रही है कि मैं ऐसे अपने साथियों से जितने लोगा जुड़े हैं मुझे लगता कि आयू में बहुत तो मेरे से छोटे भी होंगे बहुत मेरे से बड़े भी होंगे लेकिन एक मन में जब 2014 के अंदर सरकार बनाई थी द्रिश्चत देखकर के बहुत ही पीड़ा भी होती थी अचमबा भी होता था कि हमारे जो बुजूर्ग है पैंशन के लिए उनको कैसे भटकना पड़ता है दर्खास लिखवाते हैं फिर किसी दफ्तर जाते हैं उनकी फाइल उनका दस्तावेज त्यार होता है महिनों मेने गुमते रहते हैं लेकिन उनको पैंशन बनके नहीं देती थी व्यवस्था बड़ी जटिल थी कभी सरपंच के पीछे भागना पड़ता था कभी किसी पटवारी और तसीलदार के पीछे कभी SDM के पीछे कभी चोकिदार के पीछे और आखिर में बाबू भी उनको खुब गुमाते थे और पैंशन है कि बनके नहीं देती थी लेकिन मुझे खुशी है कि चाहे 9 साल के बाद आज हमें इस ववस्था को ठीक कर पाए हैं कि आपको कहीं नहीं जाना पड़ेगा 60 साल की आई होते ही घर बैठे आपको पैंशन मिलेगी और ये काम हमने पिछले साल शुरू किया था एक लाग से ज़्यादा लोगों के पैंशन इस प्रकार से बन गई है अब ऐसे सब लोग चाहे पहले वाले पैंशन धारी हैं चाहे नए पैंशन वाले हैं इस समय तक तो 27.500 रुप्या महिना आपके बैंक खाते में जाता है मैं आपको बदाई देता हूँ कि अभी परसों ही मैंने ये गोशना की है कि जन्वरी के महिने से जब ये नौ साल पहले उस दोर में मैंने देखा बहुत सब पैंशन के पात्र होते थे उनको मिलती थी यो पात्र नहीं होते थे वो भी ले जाते थे और बहुत से पात्र लोगों को भी मिल नहीं पाती थी इसलिए हमने इस सारी वरस्ता को ठीक करने के लिए जो एक कारकम के एक पोडल बनाया परिवार पैचान पत्र और इस पोडल के माध्यम से अब हर व्यक्ति का प्रदेश के हर नागरिक का डाटा हमारे पास है उसके परिवार का डाटा उसका व्यवसाय क्या है उसकी आय क्या है आमदन क्या है उसकी आयू क्या है उम्र क्या है और जैसे ही उम्र 60 साल की हो जाती है तो सरकारी का विभाद का कोई एक करबचारी या दिकारी घर पहुंचता है और आपसे एक काज़स पर साइन करवाता है साइन कराने में किवल इतना ही ही तो होता है कि आप पेंशन लेने की इच्छा भी रखते हैं या नहीं रखते हैं किवल इतना एक उप्चायकता करके आपके साइन होने के बाद एक मेने के बाद सीरी पेंशन आपके बैंक खाते में पहुंचती है और आपको भी उस समय खुशी होती है हमको भी खुशी होती है कि हमारे उसे एक भाई को जिसको पेंशन की आवशकता है उसको बिना किसी हुलज़त के और यह पेंशन मिल गई है हमने इस प्रकार से एक विवस्ता की है कि पहले पेंशन मानो कोई लेना चाहता था उसकी pension उसके पहुंश नहीं पाती थी तो कई बार ध्यान में आता था कि बीच में कोई और खा गया pension किसी का हक कोई और मार ले गया तो ऐसे हक मारने का भी एक जो सिलसला होता था उसको हमने बंद किया खास करके ऐसी परिवाद या ऐसाज वक्ति जो किसी से जगड़ा नहीं कर सकते जिसकी को मनुप कोई उनका हक मार के ले गया तो उसकी जिम्uranी किसी को उपने डाल सकते तो यह ऐसी स्थिति कई बाश स्मग में रहती है लेकर अब मैं दावे से कह सकता हूँ कि कोई किसी पात्र व्यक्ति का अधिकार या हक नहीं मार सकता पात्र व्यक्ति का उसको मिलेगा हाँ अब पात्र व्यक्ति भी जो यानि पात्र नहीं होते थे जो उसके हकदार नहीं होते थे वो भी कई बार इसी pension ले जाते थे तो उनको pension से हमने मना किया है कि जो हकदार नहीं है उसको pension में नहीं मिलनी चाहिए और बहुत लोग ने तो मुझे ध्यान में है आपने आप भी इस समय pension छोड़ी है उनका कि ठीक है हम हकदार नहीं थे मानों हमने गलती से ली दी है तो हम pension छोड़ते हैं एक केश तो मुझे ऐसी भी ध्यान में आया कि उनका कि मैंने pension छोड़ी और इतने समय तक मैं pension लेता रहा हूँ मेरी pension वापिस भी जमा कराना चाहें तो मेरी पूरी pension bank में जमा हैं उसको वापिस भी आप ले सकते हैं ऐसे सज्जन पुरश भी अभ्यान के अंदर हमको मिले हैं जो pension 2014 में एक अजार प्याम आसिक ये मिलती थी हमने उस pension को बढ़ा करके हर साल बढ़ाते बढ़ाते और आज सेती एक जनवरी 2024 को ये pension एक अजार से तीन अजार प्याम ने की है यानि तीन गुणा ये pension हुई है और इस pension को पा करके इस दुरू से मारे 60 वर्ष की आयू को पार करने वाले व्यत्ती उसके अपने डंग से उप्योग करते भी होंगे कहीं कोई बेटी आ गई घर में कोई परिवार के अंदर आफशक्ता है बच्चों को कुछ सायता करनी है अपने आपको खर्च के लिए उसका आफशक्ता है तो सब खर्च करते हैं ताक्ति वो किसी के ओपर अवलंबित न रहें किसी के ओपर निर्भर न रहें और अपना सिस्टम जो ठीक से चला पाए अब इस अगर मैं पेंशन की बात करूँ तो जितने भी लोग पेंशन ले रहे हैं उसमें हमारे बजर्ग बंदू तो है ही है जिनकी आयू साथ साल से उपर है और जिनकी आये अपनी और अपनी पतनी की असाथ दोनों की आये मिला करके तीन लाख रुपे से कम है ये सब बंदू तो ले ही रहे है लेकिन दो भाग कैसे बहुत हमारी बहने विद्वा हो जाती रही है उनको भी पेंशन का प्रावदा हमने किया है कुछ बिमारियां ऐसी होती है लाइलाज बमारियां उन लोगों को भी हम ये देते हैं दिद्यांग बंदू जो अपना ठीक से काम नहीं कर सकते हैं उनको ये पेंशन मिलती है और अब तो एक गोशना मैंने की है बहुत शिग्र उनको योजना मिलने शुरू हो जाएगी पेंशन जो हमारे विधूर बंदू है जिनकी आयू चालिस वर्षे पार हो गई है जिनकी पत्नी का द्यान तो हो गया उनको भी ये पेंशन अब दे रहे हैं और ऐसे ही जिन बंदूं की 45 साल तक शादी नहीं होई 45 साल के होने के बाद उनको भी ये जो पेंशन है हम उपलब्द कराएंगे ताके समाज में एक सम्मान के साथ वो लोग भी रह सके जी सके ऐसे कुल में लाकर 30 लाख लोगों को अब ये जो पेंशन है हर महेने ये जाती है और जनवरी 2024 में अगर मैं प्रतिविक्ति का हिसाब लगाओं तो 900 क्लोड रुपया प्रतिमाह हमारा समाजिक पेंशन लग भग ये साल का 10,000 क्लोड रुपय से भी उपर बनता है जो किसी और प्रदेश में इतनी पेंशन नहीं है हरियना एक मातर ऐसा प्रदेश है जो इस सीमा तक अपनी जो पेंशन है वो बढ़ा कर लेकर तो जए है न के वल पेंशन बलके गरीब लोगों को मिलने वाले और भी लाग जैसे मनों BPL परिवार हैं तो BPL परिवारों का हम जानते हैं कि पहले कभी एक बार सूची सरकार बनवाती थी वर्षों तक उस सूची में नाम नहीं जुड़ पाते थे हमने बीच में एक बार बहुत प्रितन करने के बाद और एक लाख नए राशनकार बनाये थे बहुत से तरह की कठनाईयां उस समयम को आई थी क्योंकि हम भी आखिर सरकारी करमचारी और बाबों से काम लेते हैं लेकर कठाईयां बहुत पैदा होती हैं लेकर हमने जो परिवार पैचान पत्र बनाया और एक ही घुशना की कि अभी तक बीपियल की जो आय सिमा है वो एक लाख बीच जार पैसाल की है हमने उसको बढ़ा करके एक लाख असीजार कर दिया और जैसे ही एक लाख असीजार किया तो यह जो बीपियल के परिवार है यह एक दम डबल से भी ज़ादा और यह हुए है तो उन बीपियल के परिवारों को और आटोमेटिकलि अपने आप राशन का कार्ड उनका बन जाता है राशन की सुईधा ऐसे सब लोगों को मिल जाती है और इसी प्रकार आयुश्वान भारत प्रधार मंतिजी ने जो होशना की कि पांच लाख रुपया प्रती परिवार यदि कोई परिवार में बिमार हो जाता है किसी का इलाज लंबा चलत प्रता है तो ऐसे परिवार के सबस्दस्चों का मिलाकर पांच लाख रुपय वार्षे इलाज का पैसा यह सरकार खर्च करती है यह बहुत बड़ी सुईधा अपने गरीब परिवारों को बीपियल के परिवारों को मिली लेकिन इतना मिलने के बाद भी क्योंकि बीपियल जो सुची थी वो 2011 में बनी थी हमने उसके बाद नई योजना बनाकर और यही लाग चिराईयो योजना के अंतरगत भी हरियना सरकार्ट से शुरू की गई आये बढ़ाई जो लोग उसके बाद भी गरीब लोग हो गए थे उनको सुची में जोड़ा तो यह 15 लाग परिवार के बजार यह लगभग 29 लाग परिवार यह उसके बाद हो गए और अभी जब और आगे बढ़ते हुए कुछ लोग उसमें से रह गए थे उन सब को हमने चिनित किया कई परिवार मानो इभाजित हो करके एक से दो बन गए एक से तीन बन गए आखर यह 13 साल की अवदी में स देर करोड से उपर लोग ऐसे हैं जिनको इसका लाब मिलेगा सब के काड धिरे दरे बन रहे हैं 80 लाख लोगों के काड बन चुके हैं 6 लोगों के काड अब एक एक स्थान पर जाकर हमारे लोग यह बना रहे हैं इस प्रकास से एक बहुत बड़ी योजना चिराईयो हरिया आयुषमान भारत इसकी भी हमारी जो है बनी हैं जिसका लाब आप सब लोग उठा रहे हैं परिवार पैचान पत्र में नकेवल इतना ही हैं कि जिससे कोई हमारी होल्ड एज पेंशन अथवा आयुषमान भारत अथवा राशन कार इनी का नहीं तो 397 सेवाएं और योजना उसी हैं जो परिवार पैचान पत्र बनने के बाद घर बैठे आपको उसका लाब होता है अब यदि किस व्यक्ति को अपना जनमतिती में प्रमार पत्र चाहिए एक क्लिक से मिलता है। किसी व्यक्ति को अपना backward class का certificate चाहिए एक click से मिलता है किसी व्यक्ति को अपनी जमीन की फरत चाहिए एक click से मिलती है यानि इतनी सुविधा है उसका जोड़ी है अब दर-दर ना भटकना पड़ता है ना चक्र काटने पड़ते हैं हर व्यक्ति को इसका लाब मिला है हमारे विपक्षी बंधू बहुत शोर मचाते थे कि पोर्टल ऐसे बना दिये हैं लोग जो हैं पोर्टल में पिस गए हैं मेरा कहना है ये पोर्टल ही ऐसी चीज है कि हर चीज सुविधा जर्ट तरीके से बिना उनका खर्च किये बिना उनका समय लगाए बिना भागदोड कि ये घर बैठे मिलता है और मुझे संतोश है इस बात का कि जो हमारे विपक्ष के लोग इस पोर्टल को बहुत बड़ी-बड़ी गालियां देते थे पोर्टल खतम करेंगे पोर्टल हटा देंगे अब आखिरकार वही मान गये हैं कि नहीं पोर्टल है तो अच्छी चीज इ हमने उन कमियों को दूर करना शुरू किया है और लगभग दो लाग से ढाई लाग ऐसे परिवार थे सतर लाग में से जिन्होंने कुछ कमियां बताई हमने प्राया प्राया सब ठीक कर दी है अब तो कोई कमी होती है उसको तुरंत वो लोग ऑनलाइन उसको दर्ज करते हैं और हमारे लोग उसको तुरंत जाकर के सर्वे करके उसको ठीक करते हैं किसी की इनकम गलत लिखी गई है उसको ठीक करते हैं परिवार के सदस्यों की संख्या गलत लिखी गई उसको ठीक करते हैं पता गलत लिखा गया उसको ठीक करते हैं नाम अत्वा पती पिता का नाम अत परिवर्तन हैं चाहे उसकी आयका परिवर्तन है इस परकार के सब परिवर्तन उसके अंदर डाले जाते हैं। यदि व्यक्ति एक सान से दूसे सान पर चला जाता है दर्ज करते ही तुरंत उसको बदल देते हैं तो इस प्रकार की ये परिवार पैचान पत्त की जो सुईधा है ये का बड़ी सुईधा और ये लोगों को सबको दी है आपके लिए एक और खुशी की सुचना ये मैंने जो दो दिन पहले करनाल के अंदर जो समेलन महा समेलन हुआ था अंतियोदे महा समेलन उसमेलन उसमें गोशना की थी कि ऐसी बड़ी आयू के लोग 60 वस से उपर के आयू के लोग और बीपेल के परिवार इन लोगों को मुख्यमंती तीर थियात्रा योजिना ये बनाई गई है और इस तीर थियात्रा योजिना के अंतरगर अब आप स्वेम और आप अगर किसी से योगी को भी लेके जाना चाहें तो आप लोगों को रेल्वे का किराया ये मुफ़त होगा चाहे आप अयोध्या जाते हैं वारनसी जाते हैं आप अमरिसर जाते हैं आप प्रयागराज इन जाते हैं, कोई भी तीर्थियातरा करने के लिए मतुरा जाते हैं तो इन सब स्थानों पर जाना के लिए शाठ वर्ष से उपर की आयो के हर व्यक्ती को ये सुईदा दी गई है तीर्थियातरी बन करके आपका अपना खर्च कम से कम लगे आपका रेल्वे का जो किराया है वो सरकार भरे इस प्रगार की योजना भी आपको दी है निश्य गुरुप से आप इसका जो लाब है अवच्छ उठाना चाहिए आयो मैंनो असी वर्ष से उपर के जो हमारे बुजर्ग है हमारे ऐसे साथी बुजर्ग जिनकी असी वर्ष के बाद बहुत ज़्यादा चिंता करने की आवशकता होती है और बड़ा एक अनोखा चितर सामने आया कभी-कभी तो असी वर्ष का उपर का व्यक्ति भी अकेले रहना पड़ता है हमारे पास ऐसे च्छती सो ऐसे हमारे जो बुजर्ग हैं असी वर्ष से उपर हैं अकेले रहते हैं कैसे वो अपने खाने के वस्ता करते होंगे कैसे वो वजन के वस्ता करते होंगे यानि कपड़े के वस्ता करते होंगे शेश भी बहुत आउशकता होती हैं कई दवाई की है कई देखवाल की है तो इन सब के लिए भी हमने विचार किया है कि हम वरिष्ट नागरिक सेवा आश्रम ये बना रहे हैं हर एक जिप्टी कमिश्रम को हमने कह दिया है कि जिला के इंद्रों पर वरिष्ट सेवा आश्रम जो है कहीं रह रहे हैं मानो परिवार में रह रहे हैं तो भी हर दो मेने में एक कोई ना कोई करमचारी या तो रिटार करमचारी जिसका हमने एक व्यवस्था बनाई है परहरी यूजना बनाकर इस परहरी यूजना के अंतरगत आपके पास दो मेने में कोई एक व्यक्ति सम्हाल के लिए देखवाल के आपका हाल चाल पुछने के लिए जरूर आएगा तो इस प्रकार से ऐसे जो हमारे बज़र्ग हैं शारिडुक रूप से कई बार आशर्टा होती है तो उनकी सबकी सेवा होगी बज़र्गों भाईों बहनों शारिडुक रूप से कई बार आयू के साथ कमजोरी आ जाती है लेकिन मेरा ये मानना है कि आखिर एक आयू के साथ व्यक्ति का अनुभव है वो अनुभव भी बढ़ता है और उस अनुभव का लाव हमें अपनी नही पीड़ी को ये भी देना आखिर नई पीड़ी आ करके हमारे अनुभव का लाव लेकर के समाज में जी उनमें काम करेगी उनकी भी प्रगती होगी और देश पर देश समाज को वो भी लाव होगा तो निश्वरुप से इस काम को भी हमें करना चाहिए सब को अपनी और से ये सब बताना चाहिए आपके साथ हो सकता कुछ ऐसे युवा साथ ही या आपके परिवार के अन्य लोग मेरी बात सुन रहे हों तो मेरा उनसे भी आग रहे हैं कि हम अपने बजर्गों का ख्याल रखें जिन बजर्गों की बदालत हम यहां तक पहुंचे हैं उनका बहुत बड़ा योगदान उन उनकी सेवाद रखेंगे तो मुझे विश्वास है कि वो कोई भी तकलीफ महसूस नहीं करेंगे और उपेक्षित महसूस नहीं करेंगे बजर्गों का शिरवाद हमको मिलेगा तो निश्चित रुप से हमारे जिवन भी हमको सफलता मिलेगी इन शब्दों के साथ पुने आ झाल